हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे share market के बारे में। जानेंगे share market आखिर होता क्या है। काफ़ी सारा सुना हुआ है, लेकिन अभी भी कुछ कुछ लोगों को पता नहीं है कि share market क्या होता है और किस तरह से काम करता है। देखिए दोस्तों, इसमें सबसे पहली चीज आती है शेयर। अगर आपको पता है शेयर क्या है तो आगे देखिए, अगर आपको अभी भी नहीं पता शेयर क्या है तो शेयर क्या होता है उसका एक वीडियो हमने बनाया हुआ है, तो पहले उसे देखिएगा, बाद में इस वीडियो को देखिएगा, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि शेयर होता क्या है एक्चुअली। अब आते हैं share market पे। देखिए share market एग्जैक्टली सेम होता है जैसे हमारा सब्जी का मार्केट होता है, जहाँ पे हम लोग जाते हैं, काफ़ी सारी सब्जियां देखते हैं, जो पसंद आती है उसे ले लेते हैं। लेकिन लेते टाइम जो सामने वाला भाव बोलता है हम लोग वहाँ पे नेगोशिएट करते हैं। अगर सामने वाला दस रुपया बोल रहा है, हम लोग नौ रुपया बोलते हैं। एग्जैक्टली अगर वही अगर हमारे नौ रुपये से मैच करता है, सब्जी वाला हाँ बोल देता है, तो हम लोग सब्जी को खरीद लेते हैं। अदरवाइज दूसरे शॉप में चले जाते हैं, देखते हैं कहाँ वो सब्जी हमें नौ रुपये में मिल रही है। सब्जी लेते समय ये भी देखा जाता है क्या वो अच्छी है, क्या वो बुरी है, है ना। एग्जैक्टली सेम यही share market में होता है। बस यहाँ पे मार्केट की मंडी जो होती है वो डिजिटलाइज होती है, हमें मोबाइल से या लैपटॉप से या कंप्यूटर से उसे एक्सेस करना होता है और वहाँ पे एक सॉफ्टवेयर होता है जहाँ से हम लोग बाइंग एंड सेलिंग करते हैं। एग्जाम्पल, आपके पास अगर आपको खरीदना है शेयर और मुझे बेचना है तो हम लोग एक प्लेटफॉर्म पे आते हैं जिसे सब्जी मंडी कहते हैं, इसे तो शेयर मंडी कहेंगे हम लोग। तो मैं अपनी बोली लगाता हूँ कि भाई मुझे शेयर दस रुपये में बेचना है, आप अपनी बोली लगाते हो कि सर मुझे नौ रुपये में खरीदना है, तो हमारी बोली आमने सामने होती है। एक तो ये अभी हम, हम दोनों में डील कब होगा, एक तो आप एक रुपया ज़्यादा दो या फिर मैं एक रुपया कम करूं, जब हमारे नंबर्स मैच करेंगे तभी आपको शेयर मिल जाएगा और मेरा शेयर जो है वो बिक जाएगा। ये अभी डिजिटाइज है, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स है अवेलेबल, आप जो चाहे वो बाय कर सकते हैं, जिस ब्रोकर से चाहे आप जुड़ सकते हैं और वो आपको शेयर्स बता देगा कि आप जब अपने सॉफ्टवेयर पे लॉगिन करोगे तो काफ़ी सारे शेयर्स यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, आपको जो अच्छा लगे उस कंपनी का शेयर आप बाय कर सकते हो और अपने पास यानी अपने डीमैट अकाउंट में उसको सेफुली रख सकते हो, ताकि जब आपको अच्छा फायदा हो उस शेयर को आप किसी और को अच्छे दामों में बेच सकते हो। तो ये था दोस्तों share market. I hope आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thank you.